Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे rights की, लेकिन इससे पहले कि हम rights के बारे में अच्छे से डिस्कस करें, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसीलिए इसको ध्यान से सुनना और इम्पोर्टेंट चीज़ों को नोट करना। और दूसरी बात मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप Saar Success को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप सीधे टेलीग्राम ऐप में जाकर भी Saar Success को सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे meaning and definitions of rights, उसके बाद हम बात करेंगे evolution and theories of rights, फिर हम बात करेंगे three generations of rights, और लास्ट में हम बात करेंगे rights के ऊपर लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण कृतियों के बारे में। अब हम rights के मीनिंग को अच्छे से समझ लेते हैं। तो वास्तव में rights लोगों के ऐसे हित होते हैं जो कानून के द्वारा प्रोटेक्टेड और रिकॉग्नाइज्ड होते हैं, अर्थात जिन्हें कानून संरक्षित रखता है और मान्यता देता है, उन्हें ही हम अधिकार कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि rights फंडामेंटल नॉर्मेटिव रूल्स होते हैं जो लीगल, सोशल और एथिकल प्रिंसिपल होते हैं, और ये अधिकार लोगों को किसी लीगल सिस्टम, सोशल कन्वेंशन या एथिकल थ्योरी के आधार पर मिले होते हैं। तो साधारण शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि अधिकार लोगों के उचित और नैतिक दावे होते हैं जिनके बिना कोई भी मनुष्य अपना विकास नहीं कर पाता है। तो अधिकारों के बारे में कुछ की डेफिनेशंस हैं, जिनमें सबसे पहले लॉस्की कहते हैं कि every state is known by the rights it maintains, अर्थात एक राज्य या फिर हर राज्य उसी रूप में जाने जाते हैं जिनमें वे अधिकारों को मेंटेन करता है, बनाए रखता है। दूसरी परिभाषा भी लॉस्की ही देते हैं, जिनमें ये कहते हैं कि अधिकार वास्तव में मानव जीवन की ऐसी परिस्थितियां होती है जिनके बिना कोई भी मनुष्य अपना सर्वोच्च और संपूर्ण विकास नहीं कर पाता है। वहीं अगली परिभाषा देते हैं बोसांके। बोसांके कहते हैं कि rights are embodiment of ethical ideas, अर्थात ये कहते हैं कि अधिकार नैतिक विचारों का रूप होता है। क्योंकि बोसांके एक आदर्शवादी विचारक रहे हैं, इसीलिए इन्होंने अधिकारों को एथिकल आइडियाज अर्थात नैतिकता के साथ जोड़ा। अगली परिभाषा भी बोसांके ही देते हैं और बोसांके कहते हैं कि अधिकार लोगों के रीजनेबल क्लेम होते हैं, यानी कि तार्किक दावे होते हैं जिन्हें सोसाइटी के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड किया जाता है और स्टेट के द्वारा एनफोर्स्ड किया जाता है, अर्थात समाज ही मान्यता देता है और राज्य इसे लागू करता है। वहीं अगली परिभाषा देते हैं T S Green. T S Green कहते हैं कि rights बेसिकली ऐसी शक्तियां होती है जो एज अ मॉरल बीइंग मनुष्य की जीविका को पूरा करने के लिए आवश्यक है। वहीं बेनी प्रसाद लिखते हैं कि rights ऐसी सोशल कंडीशंस से ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है जो व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक एवं उपयुक्त हैं। तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट की डेफिनेशंस अबाउट rights जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से।
अब हम बात कर लेते हैं evolution of rights की। तो evolution of rights होता है सबसे पहले एंशिएंट ग्रीस में फिफ्थ सेंचुरी बीसी में, जहां पर सोफिस्ट स्कूल के कुछ ग्रीक फिलोसोफर ये कहते हैं कि all human beings are equal by nature, अर्थात सभी जो प्राणी होते हैं, ह्यूमन बीइंग होते हैं, वे प्रकृति से समान होते हैं। इस कोटेशन को आपने अच्छे से याद रखना, क्योंकि ये कोटेशन आगे चलकर American Revolution का भी आदर्श वाक्य बन जाता है। वहीं एरिस्टोटल एंड प्लेटो कहते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग होता है उसका जो कॉमन नेचर होता है उसको रियलाइज्ड किया जाता है एक लीगली इंस्टीट्यूटेड कम्युनिटी में। और ह्यूमन बीइंग को एरिस्टोटल ने डिफाइन किया है एज अ जून पोलिटिकॉन। जून पोलिटिकॉन एक ग्रीक वर्ड है जिसे हम कहते हैं पॉलिटिकल एनिमल। वैसे भी एरिस्टोटल ने ये कहा है कि मनुष्य राजनीतिक प्राणी होता है। वहीं नोट करने वाली बात यह भी है कि एरिस्टोटल ने children, women, slaves, old people और फॉरेनर को सिटीजनशिप के अधिकार नहीं दिए थे। वहीं दूसरी तरफ प्लेटो ने महिलाओं और पुरुषों के लिए बराबर मात्रा में या फिर समान रूप से अधिकारों की वकालत की। तो अब हम समझ लेते हैं नेचुरल थ्योरी ऑफ rights की। तो नेचुरल थ्योरी ऑफ rights की जब हम बात करते हैं तो ये बात करता है negative rights of human being, क्योंकि इसमें राज्य इंटरवेंशन नहीं कर सकता है, क्योंकि ये राज्य के द्वारा नहीं दिए गए हैं बल्कि प्रकृति के द्वारा लोगों को दिए गए हैं। इनका जन्म होता है सेवनटीन्थ एंड एटीन्थ सेंचुरी में। वहीं इसमें ये मान्यता दी जाती है कि ये ऐसे अधिकार है जो प्रकृति के द्वारा दिए गए हैं, जो राज्य की उत्पत्ति से पहले भी स्टेट ऑफ नेचर में थे। इसीलिए राज्य का जो जन्म होता है वो सिर्फ अधिकारों की सुरक्षा के लिए ही होता है। और लॉक ने तीन प्रकार के अधिकारों की बात की थी, जिनमें आते हैं लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी। वहीं इस नेचुरल थ्योरी ऑफ rights को जो डेवलप किया था उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी रूसो, लॉक और मिल ने। अब हम बात कर लेते हैं American Revolution की, जो कि 1776 को हुई थी। American Revolution ने एक घोषणा की थी जिनमें ये कहा गया था कि all human beings are equal by birth, अर्थात सभी प्राणी जन्म से समान हैं। और जेम्स मेडिसन, जिन्होंने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन को निर्मित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इन्होंने कहा कि life, liberty and pursuit of happiness, ये तीन अधिकार व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकार है जो राज्य की उत्पत्ति से पहले व्यक्ति को थे। अब हम बात कर लेते हैं French Revolution की। French Revolution होती है 1789 में और ये घोषणा करती है कि liberty, equality, security, property human being के नेचुरल rights हैं। और इसने फोकस किया फ्रेटर्निटी पे, अर्थात भाईचारे में इसने फोकस किया। और फ्रेटर्निटी जो शब्द है वो हमने हमारी प्रियम्बल में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में French Revolution से ही लिया है।
और नोट करने वाली बात यह है कि रूसो की एक महत्वपूर्ण कृति रही है the email, जो कि सत्रह सौ बासठ में पब्लिश होती है और इसी कृति की वजह से French Revolution इंस्पायर्ड होती है। अब हम थोड़ा सा लॉक और जो मेडिसन है इनका जो नेचुरल थ्योरी के बारे में एक कंपैरिजन रहा है उसको अच्छे से देख लेते हैं। तो लॉक कहते हैं कि तीन प्रकार के नेचुरल Rights व्यक्ति को या फिर लोगों को प्राकृतिक अवस्था में प्राप्त थे, यानी कि राज्य की उत्पत्ति से पहले प्राप्त थे। कौन से थे? Life, liberty and property. वहीं जेम्स मेडिसन कहते हैं कि राज्य की उत्पत्ति से पहले प्राकृतिक अवस्था में लोगों को तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकार थे और ये थे life, liberty and pursuit of happiness. तो आपने हमेशा से एक बात याद रखना कि जहां लॉक ने लाइफ और लिबर्टी के साथ प्रॉपर्टी को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट भूमिका या फिर इम्पोर्टेंस दी, वहीं दूसरी तरफ जेम्स मेडिसन कहते हैं कि लाइफ और लिबर्टी के साथ प्राकृतिक अवस्था में लोगों को परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस का अधिकार प्राप्त था, यानी कि लोगों को खुश रहना या फिर प्रसन्न रहने का अधिकार, उसको प्राप्त करना, प्रसन्नता को प्राप्त करने का अधिकार प्राकृतिक अवस्था में ही था। ये वाला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपने इसको अच्छे से याद रखना। पहले भी इसे एग्जाम में पूछा गया है और आगे भी इसे पूछा जाता रहेगा। Legal theory of rights कहती है कि Rights जो है वो डिपेंड करते हैं इंस्टीट्यूशंस और रिकॉग्निशन ऑफ द स्टेट, यानी कि जो Rights होते हैं वो प्रकृति की देन नहीं है, ये डिपेंड करते हैं इंस्टीट्यूशंस और रिकॉग्निशन ऑफ द स्टेट. और दूसरी बात ये करते हैं कि अधिकार और जो कर्तव्य होते हैं वो आपस में संबंधित होते हैं। और अगली बात ये करते हैं कि नेचुरल जो थ्योरी ऑफ Rights है वो गलत है, उसके द्वारा जो है अधिकारों की उत्पत्ति नहीं हुई है। और इस थ्योरी को डेवलप किया था बेंथम ने नाइनटीन सेंचुरी में, और बेंथम कहते हैं नेचुरल Rights को एज अ नॉनसेंस, और इसके की थ्योरिस्ट रहे हैं हॉब्स, बेंथम और ऑस्टिन, अर्थात लीगल थ्योरी ऑफ Rights से जुड़े हैं हॉब्स, बेंथम एंड ऑस्टिन। अब हम बात कर लेते हैं हिस्टोरिकल थ्योरी ऑफ Rights की। तो हिस्टोरिकल थ्योरी ऑफ Rights के जो प्रोपाउंडर रहे हैं वे रहे हैं एडमंड बर्क, क्योंकि एडमंड बर्क कहते हैं कि rights are not given by the nature, instead of rights are given by the history. तो ये कहते हैं कि अधिकार प्रकृति की देन नहीं है बल्कि हिस्ट्री की देन है। हिस्ट्री की देन कैसे है? ये कहते हैं कि जो भी हिस्टोरिकल कंडीशंस या फिर ट्रेडिशंस रही है, कस्टम्स रहे हैं, कल्चर रहे हैं, नॉर्म्स रहे हैं, वैल्यूज़ रहे हैं, उनके द्वारा ही या फिर उनके परिणाम स्वरूप ही अधिकारों की उत्पत्ति होती है।
और ये पूरी तरह से नेचुरल राइट्स की जो थ्योरी है उसको भी नकारता है। और इसके की थिंकर्स रहे हैं एडमंड बर्क और हीगल। हीगल को आप लेफ्ट साइड देख सकते हैं, बर्क को आप इमेज में राइट साइड देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं social welfare theory of rights की। तो सोशल वेलफेयर ऑफ राइट्स की जब हम बात करते हैं तो ये कहता है कि अधिकार ना तो प्रकृति की देन है ना ही हिस्ट्री की देन है, बल्कि ये तो कंडीशंस है सोशल वेलफेयर की। यानी कि जब लोगों ने ये चाहा कि उनका कल्याण हो, उनके लिए कुछ वेलफेयर फैसिलिटीज़ हो, तो ऐसी परिस्थितियों में ही अधिकारों का जन्म होता है। तो ये थ्योरी कहती है कि वास्तव में अधिकार creation of society, creation of laws, creation of customs and traditions होते हैं। और इसी वजह से ये कहते हैं कि इसीलिए अधिकार अस्तित्व में आते हैं लोगों के कल्याण के लिए। यानी कि अधिकारों का जो स्वरूप होता है वो कल्याणकारी होता है, इनका जो जन्म होता है वो लोगों के कल्याण के लिए, लोगों के विकास के लिए ही होता है। और बेंथम ने इस थ्योरी को पूरी तरह से सपोर्ट किया और जितने भी यूटिलिटेरियन थिंकर्स रहे हैं इन्होंने भी इस थ्योरी को पूरी तरह से सपोर्ट किया। तो बेंथम ने एक कोटेशन दी जो कि उपयोगितावाद की प्रेरणा भी रही है। इन्होंने कहा greatest happiness of the greatest number. 10 दिसंबर 1948 को यूएन जनरल असेंबली के द्वारा मानवाधिकारों की विश्वव्यापी घोषणा की जाती है और इसी वजह से 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं नोट करने वाली बात यह है कि फर्स्ट जनरेशन ऑफ जो राइट्स हैं उसको यूडीएचआर के आर्टिकल्स 2 से 21 तक उल्लेखित किया गया है। वहीं सेकंड जनरेशन ऑफ जो राइट्स है उसको यूडीएचआर के आर्टिकल्स 22 से 27 में उल्लेखित किया गया है। वहीं थर्ड जनरेशन ऑफ जो राइट्स है उसको यूडीएचआर के आर्टिकल्स 28 में उल्लेखित किया गया है। तो ये है हमारे पास three generations of rights. First generation of rights में हम बात करते हैं सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स की। वहीं सेकंड जनरेशन ऑफ राइट्स में हम बात करते हैं सोशियो इकोनॉमिक राइट्स की। वहीं थर्ड जनरेशन ऑफ राइट्स में हम बात करते हैं cultural and some important environmental rights की। फर्स्ट जनरेशन ऑफ राइट्स का इवोल्यूशन होता है एटीन्थ सेंचुरी में और इन्हें रिगार्ड किया जाता है as a first wave of rights. और इनमें आते हैं कुछ civil and political rights. Civil rights में आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट राइट्स जैसे right to life, right to freedom of speech, expression, right to property, conscience, movement, trade and profession. वहीं पॉलिटिकल राइट्स में आते हैं right to vote, participation in democratic process, public employment, right to choose and criticise government, right to election, participation in political process.
वहीं सबसे बड़ी बात यह है कि जो फर्स्ट जनरेशन ऑफ rights है ये लिबरल मूवमेंट के साथ जुड़ी हुई है, जो कि पोस्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो कि 17 और 18 सेंचुरी यूरोप में हुई थी, उसके बाद ये जो न्यू मिडिल क्लास है उसकी वजह से जो ये लिबरल मूवमेंट हुआ था उसके साथ ही जुड़ी हुई है। और ये नेचर में नेगेटिव है, यानी कि इनका स्वरूप नकारात्मक है क्योंकि ये सोसाइटी और स्टेट के अगेंस्ट है। इसके की थिंकर्स रहे हैं John Locke, J J Rousseau and J S Mill. John Locke ने आइडिया दिया था या फिर बात की थी life, liberty and property right की, जो कि नेचुरल rights हैं। और रूसो ने बात की थी डायरेक्ट डेमोक्रेसी की, पॉपुलर सॉवरेनिटी की और माइनॉरिटी ओपिनियन की। वहीं मिल ने फोकस किया था लिबर्टी पे, पर्टिकुलरली इन्होंने बात की थी right to speech and expression की, और ये एक रिलक्टेंट डेमोक्रेट रहे हैं, यानी कि अनुत्सुक लोकतंत्रवादी रहे हैं। फर्स्ट जो जनरेशन ऑफ rights रही है इसका जो सेंट्रल मैसेज या फिर फोकस रहा है वो रहा है लिबर्टी पे। और फर्स्ट जनरेशन ऑफ rights का जो उल्लेख किया गया है वो universal declaration of human rights के आर्टिकल 2 से 21 के बीच भी किया गया है और 10 दिसंबर को इसी वजह से ह्यूमन rights डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं भारतीय संविधान के कुछ अनुच्छेदों में भी फर्स्ट जनरेशन ऑफ rights का उल्लेख किया गया है। इनमें आते हैं 19, 21, 25 और ये rights हैं स्पीच, 19 में आते हैं speech and expression, assembly, association, movement, residence and profession. वहीं 21 में आते हैं protection of life and personal liberty. वहीं 25 में आता है freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion. Second generation of rights को रिगार्ड किया जाता है सेकंड वेव ऑफ rights और इसका विकास या फिर डेवलपमेंट होता है नाइनटीन्थ एंड ट्वेंटिथ सेंचुरी में। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आते हैं सोशियो इकोनॉमिक rights और सोशियो rights में हम बात करते हैं right to equal status, right to dignity, right to education, old age care, right to social security. और इकोनॉमिक rights में आते हैं कुछ जैसे right to work, right to shelter, right against exploitation, right to adequate standard of living. तो सेकेंड जनरेशन ऑफ rights की जब हम बात करते हैं तो ये एसोसिएटेड हैं with socialistic movement influenced by Marxist ideologies. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो जो मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजीज रही है उनकी जो सोशलिस्टिक मूवमेंट रहा है उससे ये प्रेरित है, यानी कि उससे ये जुड़े हुए हैं। और ख़ास तौर पे जो कम्युनिस्ट स्टेट्स रहे हैं, जैसे USSR, China, Cuba, East Europe, वहाँ पर ये अधिक पाए जाते हैं। यानी कि सेकंड जनरेशन ऑफ rights जो अधिकतर मात्रा में पाए जाते हैं वे पाए जाते हैं कम्युनिस्ट स्टेट्स में, जैसे USSR, China, Cuba, East Europe. और वहीं ये जो rights हैं इनको पॉजिटिव rights कहा जाता है क्योंकि इनमें राज्य का रोल होता है। और इसके की प्रोपोनेंट्स रहे हैं जैसे Karl Marx, Engels and Lenin. वहीं इनका जो सेंट्रल मैसेज है इन अधिकारों का, यानी कि सेकेंड जनरेशन ऑफ जो rights रही है, इसका सेंट्रल मैसेज या फिर सेंट्रल फोकस है इक्वालिटी। और ये जो rights है, जितने भी ये rights है, ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ जो ह्यूमन rights हुई थी उसके आर्टिकल्स 22 से 27 में ये उल्लेखित है। वहीं भारतीय संविधान के अनु कुछ अनुच्छेदों में इनका वर्णन किया गया है, जैसे article 15, 16, 21 capital A, article 23 and 24। तो 15 की जब हम बात करते हैं तो इसमें बात की गई है prohibition of discrimination on grounds on religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। वहीं 16 में बात की गई है equality of opportunity in matters of public employment. वहीं 21 कैपिटल ए में बात की गई है राइट टू एलिमेंट्री एजुकेशन और 23 और 24 में बात की गई है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। वहीं 38 में बात की गई है to promote the welfare of people, social, political and economic justice. उनतालीस ए में बात की गई है right to adequate means of livelihood for all citizens. वहीं उनतालीस आर्टिकल का क्लॉज बी कहता है equitable distribution of material resources. वहीं क्लॉज सी कहता है equal pay for equal work for both man and women. वहीं क्लॉज डी कहता है प्रिजर्वेशन ऑफ हेल्थ। वहीं आर्टिकल उनतालीस कैपिटल ए कहता है टू प्रमोट इक्वल जस्टिस। वहीं आर्टिकल इकतालीस कहता है secure right to work. Third generation of rights का जो जन्म होता है या विकास होता है, इवोल्यूशन होता है, वो बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी में होता है, यानी कि ये rights अभी भी चल रहे हैं और इन्हें जो है थर्ड वेव ऑफ rights के रूप में जाना जाता है और इनको जो है सॉलिडेरिटी rights के रूप में भी जाना जाता है और इनमें शामिल है कल्चरल एंड इकोनॉमिक rights. और अगर हम देखें तो ये एक व्यक्ति का अधिकार नहीं है बल्कि समुदाय या कम्युनिटी के अधिकार ये हैं या कहे जाते हैं। तो कल्चरल rights में आते हैं जैसे right to protect culture, language, traditions and customs of cultural minorities, right to protect sacred books, scriptures and sacred places, right to natural endowment of the region. वहीं एनवायरमेंटल rights में आते हैं जैसे right to clean air, earth and water, intergenerational rights on resources of earth, right to share common heritage on earth, so on.
और इन अधिकारों का यानी कि थर्ड जनरेशन ऑफ rights का जो कोर थीम है वो है फ्रेटर्निटी यानी कि भाईचारा, जो कि हमने French Revolution से हमारी प्रस्तावना में लिया है। और ये जितने भी rights है ये एक ग्रुप rights है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, और ये ग्रुप जो है उसकी आइडेंटिटी से जुड़े हैं। वहीं ये जितने भी rights हैं ये यूडीएचआर के आर्टिकल 28 में उल्लेखित हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये जो अधिकार है ये एनवायरमेंटल मूवमेंट, मल्टीकल्चरलिज्म और प्लूरलिज्म जैसे विषयों से जुड़े हुए हैं। और भारतीय संविधान के कुछ अनुच्छेदों में ये थर्ड जनरेशन ऑफ rights उल्लेखित हैं, जैसे आर्टिकल 29, 30, आर्टिकल 343 से लेके 351 तक। तो 29 में आते हैं protection of language, script and culture of minorities. 30 में आते हैं right to minorities to establish the administer educational institutions, और आर्टिकल 43 से 343 से 351 में आते हैं ऑफिशियल लैंग्वेजेस। आर्टिकल 21 में आते हैं right to sleep, right to freedom from noise, right to live with human dignity. वहीं आर्टिकल 48 कैपिटल ए में आते हैं protection and improvement of environment and safeguarding of forests and wild life. तो ये है थर्ड जनरेशन ऑफ rights जो कि भारतीय संविधान में भी उल्लेखित हैं। अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट किताबों की जो कि अधिकारों के ऊपर लिखी गई है। तो ये है आपको स्क्रीन पर जितनी भी किताबें दिखाई दे रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट लेकर भी आप इन्हें बाद में नोट कर सकते हैं। पर एक बात हमेशा याद रखना, ये ऐसे किताबें हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये एग्जाम में कई बार पूछी गई है, तो इनको नोट करना ना भूलना। तो अब बारी आती है thanks करने की ऐसे रिसोर्सेज और ऐसे सोर्सेज रेफरेंसेस को जिनकी मदद से मैं ये लेक्चर तैयार कर पाया। तो सबसे पहला नाम आता है एंड्रयू हेवुड का, जिन्होंने पॉलिटिक्स लिखी और ये किताब बहुत ही अच्छी किताब है। मैं रिकमेंड करूंगा कि इसको आप कम से कम 2-3 बार ज़रूर पढ़ें। वहीं दूसरी किताब आती है an introduction to political theory, O P Gawa की ये किताब है। ये भी बहुत ही अच्छी किताब है, इसको तो आपको कम से कम 3-4 बार पढ़ना चाहिए क्योंकि इसमें जितनी भी मैक्सिमम Political Theories हैं उनको कवर किया गया है। वहीं अगली किताब एंड्रयू हेवुड की आती है पॉलिटिकल थ्योरी एंड Introduction, ये भी अच्छी किताब है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। वहीं जिनसे मुझे काफ़ी मदद मिली वो है जानकी श्रीनिवासन के कुछ नोट्स, की कॉन्सेप्ट्स इन Political Science के ऊपर इनके कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स रहे हैं जिनकी मदद से मैं ये लेक्चर तैयार कर पाया। वहीं मेरे कुछ एमए जो क्लास नोट्स हैं उनकी मदद से भी मैंने काफ़ी मदद ली। तो ये है कुछ ऐसे सोर्सेज और रेफरेंसेस जिनकी मदद से मैं ये लेक्चर तैयार कर पाया, इसीलिए इन सभी सोर्सेज और रेफरेंसेस को दिल से धन्यवाद। आपने इस वीडियो, इस लेक्चर को देखा, समझा, अच्छे से सुना, नोट किया, उसके लिए भी दिल से धन्यवाद।